उत्तराखंड का वर्डिक्ट दोनों की लोग प्रियताथ पर प्रदानमंत्री की रेस पर ये देखें यह आकड़ा यहाँ पर नरेंद्र मोधी का तेजी से बढ़ता हुआ सतावन फीस दी मतलब यूपी से कहीं जादा उत्तराखंड में है जबकि 32 फीस दी लोग राहूल गांधी को सक्षम मानते हैं प्रदानमंत्री के उमीद्याँ यहाँ भी आकड़ा बड़ा है 22 से 32 पर पहुचा है तो यह है कामकाच पर अब हम बात करते हैं कि कामकाच से कितन प्रतिशत लोग संतुष्ट हैं तो थम्स अब देते हुए 45 फीस दी लोग उत्तराखंड के नरेंद्र मोदी के कामकाच को ठीक ठाक वही लोग जो इधर उधर हो सकते हैं 23 फीस दी बड़ा करा एक बार फिर से मतलब 100 में से हर पांचमा व्यक्ति उससे भी जादा असंतु प्रतिश्ट कहने वाले 24 फीस दी हैं तो यह आपको पूरा जिस्ट मिल गया कामकाच का अब जल्दी से मुख्यमंत्री की तरफ चलते हैं कि मुख्यमंत्री के रेस में यहां पर लोगों की क्या राय है लेकिन उसे पहले तेल आपको एक बर ज़रा दिखा देते हैं कि टैक्स घटाईए पेट्रोल के लिए बहुत पैसा निकल रहा है आपने कहा था अब की बार महंगाई पर मार हमपर पड़ रही है महंगाई पर नहीं यह आवाज क्या सत्ताधारियों के कान तक पहुच रही है अगला सीम कौन हो जिया वही सवाल जो हम तबाम राजयों में अभी भी रेस में इंट्रेस्टेंग नौ फीजदी वोट के साथ और सत्पाल महराज के लिए भी पांच पीजदी लोग के कह रहे हैं कि सीम उनको होना चाहिए अब जल्दी से राज सक्राकार का कामकाज हम आपको दिखा देते हैं कि उत्राखंड में लोग क्या कह रहे है त्रिवेंद्र सिंग रावत के कामकाज पर क्या वो यह मानते हैं कि कामकाज से वो संतुष्ट हैं तो संतुष्ट कहने वाले कितने फीजदी लोग थे वो हम आपको जल्दी से दिखा रहे हैं 30 फीजदी सिर्फ 30 फीजदी कह रहे हैं कि त्रिवेंद्र सिंग रावत का काम झाल झाल